Hi, I am Jyoti Jha, welcome to YouTube channel. और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel NCERT the mind. आज मैं आप लोगों को पढ़ाने जा रही हूँ क्लास थर्ड की EVS book chapter number third, water O water. लेकिन अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सबसे पहले मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए एंड बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिए ताकि मेरे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो ये एक पोएम है, WATER O WATER मीन्स पानी रे पानी। तो वाटर का हमारे लाइफ में क्या वैल्यू है? Water is very useful in our life. तो उसी की कहानी मैं आपको सुना रही हूँ। I will wash my face with water, said Munna to his nani. मैं अपने फेस को धोता हूँ, पानी से धोऊंगा, जो मुन्ना अपनी नानी को कहता है। We all quench our thirst with water. We are all alive because of water. हम लोग अपनी प्यास बुझाते हैं पानी से और हम लोग पानी से ही जीते हैं। अगर पानी नहीं तो कुछ भी नहीं। Water has been with us for ages. Its story can fill so many pages. पानी के साथ हम लोग जीवन भर रहते हैं, ताउम्र बिताते हैं और यह हमारी कहानी का एक हिस्सा है। Somewhere is it is dew, somewhere it is snow. कहीं कहीं ये ओस है तो कहीं कहीं ये बर्फ़ है। Steam is also water as you know. क्या आप जानते हैं कि वाटर जो होता है एक भाप भी है? Water has form so many, that is what says my nani. पानी जो होता है वो बहुत रूपों में पाया जाता है, यह मेरी नानी कहती है। The river flow, the waterfall sings and water swells in lakes and springs. नदियाँ बहती है, झरने झरने गाते हैं और तालाब, लेक ये सब जो है वो कलकल झरझर करते हैं, झरने बहते हैं। Life on earth it has brought. धरती पर जो जीवन है वो पानी से ही है। Water filled and life they got.
पानी जो है वो हमारे खेतों को सींचता है। But when the water breaks in floods, great misfortune it always works. जब बाढ़ आती है तो वो बहुत ही बड़ी तबाही लाती है। तो ये थी पानी की कहानी। तो चलिए अब इसका एक्सरसाइज बनाते हैं। Do you know any poem और songs on water? Recite it in the class. क्या आप पानी पे कोई भी, अ, गाना गा सकते हैं या कोई भी, अ, अ, पोएम, अ, बोल सकते हैं कुछ भी, तो आप अपने क्लास में सुनाइए। Which are the place mentioned in the poem where we find water? इस पोएम में कौन-कौन सी जगह में जहाँ पे पानी मिलता है, क्या आप बता सकते हैं? तो यस I know, जैसे कि रिवर, वाटरफॉल, लेक, स्प्रिंग्स, ये सब जगह से हमें पानी मिलता है। Tick the activities for which water is needed. इसमें से किन-किन चीज़ों से हमें पानी की आवश्यकता होती है? जैसे टू प्ले, खेलने में तो ज़रूरत नहीं होती। टू सिंग, इसमें भी नहीं होती। टू रॉ ए बोट, इसमें होती है। टू राइट, इसमें नहीं होती। टू मेक टी, चाय बनाने में तो होती है। टू नीड डो, आटा गूंदने में भी होती है, इसमें भी टिक करेंगे। टू रन ए फैन, इसके लिए नहीं होती। टू पेंट पिक्चर्स, इसके लिए भी नहीं होती। टू ग्रो प्लांट्स, और प्लांट्स को भी उगाने में होती है ज़रूरत, इसमें टिक करेंगे। Name any four activities which you can do without water. अब चार एक्टिविटीज़ जो है हम लोग करेंगे जिसमें हमें, हम पानी की आवश्यकता हमें नहीं पड़ती है। तो इसके लिए तो हम लोग पानी के बिना कौन-कौन से काम है जो हम लोग कर सकते हैं? तो जैसे कि हम लोग स्पीकिंग, वॉकिंग, रीडिंग, प्लेइंग, ये सारे काम हम लोग बिना वाटर के कर सकते हैं। तो दूसरा है you can not do without water, कि हम लोग किस, हम लोग जो है बिना, बिना पानी के कौन से काम है जो नहीं कर सकते, जैसे eating food, washing utensils, bathing, washing clothes, ये सब का, सारे काम हम लोग नहीं कर सकते। हम लोग खाना नहीं खा सकते, कपड़े नहीं धो सकते, नहा नहीं सकते और बर्तन नहीं धो सकते। ये सारे काम हम लोग पानी के बिना नहीं कर सकते।
अब arrange the following on the basis of the amount of water that is needed for each of the activities. Begin with the activity that needs the most water. हम लोगों को इसमें से क्या चीज़ की मतलब पानी की सबसे ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है? To bathe, to drink, to clean the house, to water the fields, to knead the dough. हम लोगों को तो सबसे पहले जो है हम लोग को वाटर द फील्ड मतलब कि खेतों को सींचने में ज़रूरत पड़ती है पानी की। टू क्लीन द हाउस, घर को साफ़ करने में होती है। To bathe, to knead the dough, आटा गूंदने में, पानी पीने में, ये सारी चीज़ों में हमें पानी की ज़रूरत पड़ती है। वह In the poem you read about rivers, waterfalls, lakes and springs. हम लोगों ने इसमें से इन इस पोएम में बहुत सारी नदियों, झरनों के बारे में, सारे के बारे में पढ़ा है। We get water from all these places. हम लोगों को पानी हर जगह से, इन सभी प्लेसों से मिलता है। From where do you get water? पर तुम्हें पानी कहाँ से मिलती है? Put a circle around those place that are either in your house और अराउंड इट. अब ये देखिए, लेक, लेक से मिलती है, वेल से मिलती है, ट्यूबवेल से, pond, waterfall, hand pump, river, stream, tap, tank, sea, hot water spring, ये सारी चीज़ों से मिलती है। तो इनमें से हम लोग जो है जो यूज़ करते हैं पानी, तो ये सारे में से देख लीजिए आप लोग को किन चीज़ों से हम लोग पीने में यूज़ करते हैं पानी को। Have you seen hot water coming out of the ground where? हम लोगों को गर्म पानी कहाँ से मिलता है? तो पता है आपको कहाँ से मिलता है? यस, हम लोग बताएंगे कि यस इन सूरजकुंड। ये गर्म पानी जो होता है ये सूरजकुंड में मिलता है, जो कि हरियाणा में है। Does any river flow through your village और city? If yes, write its name. अगर कोई भी रिवर तुम्हारे सिटी या विलेज, गांव में अगर बहती है तो उसके नाम लिखो, अगर बहती है तो उसके नाम लिखो। तो कौन सी रिवर बहती है? हो सकता है गंगा बहती हो, यमुना बहती हो, तो आप उसका नाम लिख दीजिए। जो भी रिवर बहती है आपके आस, आसपास। Do you know the names of any rivers? Write their names. क्या आप किसी भी नदियों के नाम बता सकते हैं? तो उनके नाम लिखिए। तो जैसे कि है यमुना, गंगा, गोदावरी, झेलम, सरस्वती, महानदी, ब्रह्मपुत्र, कोशी, गंगा, बहुत सारी नदियां हैं जो आप लिख सकते हैं।
At home where do you get drinking water from? आप घर में पीने का पानी कहाँ से लाते हैं? तो आंसर होगा at home water comes from pipeline. हम लोगों को घर में जो है पाइपलाइन से पानी आती है पीने का। Do you have to go far to get water? How much time does it take to bring the water? तुम कितनी दूर जाते हो पानी लाने के लिए और इसमें कितना समय लगता है पानी लाने में? तो नो, इस, इसका आंसर बताएंगे no, in town water is supplied to home but in village water is to be bought from distant place. कि हम लोगों को जैसे कि अगर हम लोग शहर में रहते हैं तो वहाँ तो वाटर सप्लाई होता है, तो वाटर से पानी सप्लाई वाटर आता है। लेकिन अगर हम लोग विलेज में रहते हैं तो वहाँ पर जो है थोड़ी दूरी में, थोड़ी नदी से तो हैंड पंप होता है, उससे पानी निकालते हैं। तो जगह जगह में अलग अलग जो जहाँ रहता है वो उसी हिसाब से ढल जाता है। Do your neighbour bring water from the same place? क्या आप आपके आस पड़ोस के लोग भी सारे एक ही जगह से पानी लाते हैं? तो यस, वो भी एक ही जगह से पानी लाते हैं। Why do we need to store water? हमें पानी की, पानी को स्टोर करने की ज़रूरत क्यों पड़ती है? तो आंसर है water is stored so that it can be used when water supply is not available. हमें पानी की आवश्यकता इसलिए स्टोर करने की होती है क्योंकि अगर वाटर सप्लाइड अगर नहीं आती है, नहीं देता है पानी, तो हमारे पास स्टोर रहता है, तो उससे हम अपना काम चला लेते हैं। Who fetches and store water in your house? हम लोग अपने घर में जो है वाटर स्टोर करके रखते हैं। मतलब हमारे घर में जो है पानी कौन भरता है? हम लोग तो छोटे होते हैं, बच्चे तो पानी भरेंगे नहीं, ऑफ कोर्स पेरेंट्स ही भरेंगे पानी, तो पेरेंट्स पानी भरते हैं। Are there certain people who are not allowed to take water from there? तो minute, colour the pictures of those containers which you use for storing water. अब ये सारे कंटेनर में जिसमें आप पानी स्टोर करते हैं तो उसे उसमें जो है आप कलर कीजिए, किन किन कंटेनर में आप पानी स्टोर करते हैं। ये छोटे कंटेनर हैं, बड़े हैं, ये बकेट है, ग्लास, ये सब, ये बहुत सारी चीज़ें हैं जिसमें आप पानी आप स्टोर करते हैं, उसमें कलर कीजिए।
Chutki is confused. Chutki जो है वो कंफ्यूज्ड है। Hiren and Chutki's were feeling very thirsty. Their uncle gave both of them mango panna in a steel tumbler, but Chutki wanted to drink only in a glass tumbler. Her uncle poured the panna into a glass tumbler, but Chutki was not happy. She complained, Uncle, you have given me less panna. What do you feel? Did Chutki, Chutki glass tumbler have less panna? तो no, Chutki's glass tumbler did not have less panna. Chutki के ग्लास में कम पन्ना नहीं था। अब जो दिया हुआ है, given in the grid are some places where water is found. अब इन सारे जगहों में किन किन जगहों में पानी पाया जाता है। Find seven of them and put a circle around each. सात जगहों के आप नाम बताइए और उसमें सर्कल कीजिए कहाँ कहाँ पे पानी मिलता है। जैसे कि वाटरफॉल है, वाटरफॉल में आपको पानी मिलेगा, और उसके बाद आप सी, सी होगा, होगा, लेक होगा, उसके बाद वेल होगा, रेन होगा, टैप होगा और पॉन्ड होगा। इन सारी जगहों से आपको पानी मिलता है। अब जो है in every row put a circle around one that is different from the other. Also tell how it is different. अब इनमें से जो है कुछ डिफरेंट वर्ड दिए हुए हैं ये सारे में से। अब आपको इसमें पता लगाना है कि ये डिफरेंट किस तरह से है, एक दूसरे से डिफरेंट कैसे है। तो जैसे है कि river, mountain, lake, pond, springs, ये सारे दिए हुए हैं। ये एक दूसरे से डिफरेंट कैसे है? तो जैसे है देखिए river, mountain, lake, pond, spring. तो हम लोग रिवर से तो रिवर से पानी लेते हैं, लेक से लेते हैं, पॉन्ड से लेते हैं और स्प्रिंग से लेते हैं, पर माउंटेन से नहीं लेते हैं। तो होगा क्या, mountain is not a source of water. Mountain जो है वो वाटर का सोर्स नहीं है। दूसरा है bathing, washing clothes, swimming, combing hair and kneading dough. जो होते हैं बाथिंग में, नहाने में, कपड़े धोने में, तैरने में और कंघी करने में और आटा गूंदने में। अब इन सभी में से किसमें हम लोग बिना पानी का हम, हम लोगों को ज़रूरत नहीं होता है पानी का। तो combing hair does not required water. कंघी करने में हम लोगों को कोई ज़रूरत नहीं होता पानी का। अब fish, duck, monkey, crocodile, tortoise. जो होता है फिश, डक, मंकी, क्रोकोडाइल और टोर्टोइज में। ये सारे देखिए फ़िश भी पानी में रहता है, डक भी रहता है, क्रोकोडाइल भी रहता है और टोर्टोइज भी रहता है। अब monkey lives on trees, monkey जो होता है वो ट्रीज़ में रहता है। देखिए कार, बोट, बस, ट्रेन और बाईसाइकिल्स। अब इनमें से जो है कार पे हम लोग तो कार लैंड में रहता है, बस भी लैंड पे चलता है ज़मीन पे, ट्रेन भी ज़मीन पे चलता है और बाईसाइकिल भी। पर बोट जो होता है वो पानी में चलता है। तो ये इन सभी में से बिल्कुल अलग है। तो चलिए बच्चों, अब ये चैप्टर पूरा हो गया और आपको बताइए ये चैप्टर आपको पढ़ने में कैसा लगा, आप कमेंट करके बताइए और हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब कीजिए। तब तक के लिए tata, bye bye, take care, thanks to watch my video.